ये वीडियो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जिन्होंने इस साल यानी कि 2023 के अंदर आईटीआई में एडमिशन लिया है और वो स्कॉलरशिप लेना चाहते हैं। यहाँ पर दोस्तों एक कंपनी है जिसका नाम है टिमकेन। इस कंपनी के जो स्कॉलरशिप फॉर्म है आईटीआई वालों के लिए वो ओपन हो चुके हैं और यहाँ पर आप देख सकते हो कि ITI Students को यहाँ पर टेन थाउजेंड रुपीज़ तक का स्कॉलरशिप अमाउंट मिल सकता है। ठीक है, कंप्लीट डिटेल के लिए साथ ही साथ अप्लाई करने का जो पूरा प्रोसेस है वो मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा, तो वीडियो को कंप्लीट देखना आप। ठीक है, यहाँ पर मैं सिंपली क्लिक कर लेता हूँ इस पर रीड मोर पर, और इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा जहाँ से आप ये सब चीज़ चेक कर सकते हो। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो ऊपर लिखा हुआ है ITI scholarship by Timken India limited. ठीक है, और क्वालिफिकेशन यहाँ पर मांगी गई है टेंथ क्लास, जिसमें आपके कम से कम सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। ठीक है, इसके अलावा ऑल जेंडर्स के लिए है, चाहे आप लड़का हो चाहे लड़की हो चाहे ट्रांसजेंडर हो, अप्लाई कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और यहाँ पर जो फैमिली इनकम है वो आपकी आठ लाख रुपए से कम होनी चाहिए। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट है वो आप देख लीजिए ताकि कुछ गड़बड़ ना हो। तो फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट है वो है तीस नवंबर। ठीक है, तो अभी आपके पास पूरा पूरा एक महीने का टाइम बचा हुआ है, आज तीस अक्टूबर है, तो एक महीने का टाइम पूरा पूरा आपके पास है। तसल्ली से इस वीडियो को देखिए और सभी डॉक्यूमेंट्स तैयार करने के बाद आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, अमाउंट की बात करें तो मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि दस हज़ार रुपये का अमाउंट यहाँ पर आपको मिलेगा। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पर सिर्फ वही स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं जो आईटीआई के फर्स्ट ईयर में पढ़ रहे हैं। ठीक है, और नीचे आप आओगे यहाँ पर तो हम बात करते हैं डॉक्यूमेंट्स की। तो बेसिक बेसिक डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर जैसे कि आपका आधार कार्ड वगैरह हो गया, टेंथ की मार्कशीट हो गई, प्रीवियस एकेडमिक मार्कशीट में आपकी टेंथ की मार्कशीट आ जाएगी, इनकम सर्टिफिकेट हो गया और स्टूडेंट बैंक पासबुक हो गया। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर करंट ईयर कॉलेज यानी कि जो आईटीआई आप कर रहे हो उसकी आपको एडमिशन रिसिप्ट देनी पड़ेगी कि आपका एडमिशन हो चुका है, या आपने अगर किसी महीने की फ़ीस भरी है तो उस महीने का फ़ी रिसिप्ट आपको देनी पड़ेगी जिससे कि ये कंफर्म हो सके। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पर आपको बोनाफाइड सर्टिफिकेट फ्रॉम इंस्टीट्यूट ये भी अटैच करना पड़ेगा, तो मैं आपको दिखा दूंगा कहाँ से मिलेगा। ठीक है, अगर ये मांगा होगा तो वहीं पर इसका ऑप्शन होता है, मैं आपको आगे दिखा दूंगा। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको एक ईमेल आईडी भी दी हुई है ताकि अगर आपको कुछ भी पूछना है इस पर्टिकुलर स्कॉलरशिप के रिगार्डिंग तो आप इन मेल्स पे कांटेक्ट कर सकते हो। ठीक है, चलिए बात करते हैं अप्लाई कैसे करना है आपको। तो अप्लाई करने के लिए आपको इसी वेबसाइट पर आना होगा, जो ये वेबसाइट है Vidyasarathi dot C O dot in. इस वेबसाइट का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा। वैसे यहाँ पर आने के बाद आपको ऊपर की साइड में सबसे ऊपर दिख रहा होगा लॉगिन और साइन अप, ठीक है। सबसे पहले आपको साइन अप पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर अपनी कंप्लीट डिटेल भरनी पड़ेगी, अपना नाम वगैरह, अपनी क्वालिफिकेशन, अपनी जो पेरेंट्स की डिटेल है, अपनी जो क्वालिफिकेशन की डिटेल है, सब कुछ आप ऐड कर देना, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पर लॉगिन पे क्लिक करोगे, दिखाई देता हूँ आपको, यहाँ पर लॉगिन पे क्लिक करोगे इधर, ठीक है। उसके बाद अपने जीमेल के थ्रू, जिससे भी आप अपना अकाउंट बनाओगे, साइन अप करोगे, उसके थ्रू आप यहाँ पर लॉगिन कर लेना, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पर सिंपली अप्लाई पे क्लिक करना होगा, ठीक है। पहले लॉगिन कर लेना, उसके बाद यहाँ पर अप्लाई पे क्लिक करेंगे। इसके बाद देखिए ये वाला पेज खुल जाएगा। यहाँ पर आप अपनी जो डिटेल्स है वो डाल देना कि अगर आप टिमकेन कंपनी से पहले आपने कभी स्कॉलरशिप ली है तो येस कर देना, अगर नहीं ली तो नो पे क्लिक कर देना सिंपली। इसके अलावा अगर आपके पेरेंट्स या फिर गार्जियन टिमकेन कंपनी में काम करते हैं तो येस कर देना, नहीं तो नो कर देना। इसके अलावा टाइप ऑफ एम्प्लॉयमेंट में डालना है आपको कि आपके पेरेंट्स क्या काम करते हैं। जैसे कि मेरे केस में मेरे पेरेंट्स फार्मर हैं तो मैंने फार्मर डाल दिया, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर लिखा हुआ है कि आपके नियरेस्ट टिमकेन कंपनी का कौन सा प्लांट है या ऑफिस है, तो जो भी आपके सिटी के नज़दीक पड़ रहा है यहाँ पर इनमें से कुछ भी, उसको आप यहाँ पर क्लिक कर देना, ठीक है। इसके बाद सिंपली कंसेंट देना है और सबमिट पे क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों देखिए यहाँ पर हमारा जो फॉर्म है वो भर चुका है। बस इतना सा काम था, इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं करना है। इस वीडियो के अंदर इतना ही। इसके अलावा अगर आपको कहीं पे दिक्कत आई है, कुछ समझ नहीं आ रहा, तो प्लीज़ कमेंट कर देना, और वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर देना, ताकि मैं नेक्स्ट टाइम भी आपके लिए ऐसे ही लेटेस्ट स्कॉलरशिप लाता रहूँ। Thank you very much.